Hello everyone, welcome to my channel. This is Nita. मैं इस चैनल पे DIY and home decor से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ और आज का वीडियो जो है वो वैलेंटाइन डे स्पेशल वीडियो है। मैंने इस वीडियो में जो भी DIY बनाया है आप उसे गिफ्ट भी कर सकते हैं या फिर आप अपने घर पे एज अ डेकोर पीस के तौर पे यूज भी कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिएगा अपकमिंग नोटिफिकेशन के लिए। So without any further delay let's start the video.
First DIY बनाने के लिए हमें एक एम्ब्रॉयडरी हुक चाहिए और वाइट लेस। अगर आपके पास में इस तरीके का लेस ना हो तो आप किसी भी फैब्रिक का यूज़ करें। सबसे पहले हम हुक को इस तरीके से ओपन कर लेंगे और यहाँ पे हमें इस तरीके से दो लेयर में इस लेस को लगाना है। और ये आर्टिफिशियल लिप्स, ये लिप्स मैंने स्टेशनरी शॉप से ही परचेज़ किया है और इसके ऊपर हम इस तरीके से रख के हुक को फिर से लगा देंगे। और जो एक्स्ट्रा जो भी लेस या ये लिप्स बचे हैं उसे कट करके हम इस तरीके से ग्लू गन से पेस्ट कर देंगे। और ये कुछ आर्टिफिशियल लिप्स, आपने मेरे क्रिसमस डेकोरेशन वीडियो में भी देखा होगा कि मैंने इस तरीके का लिप्स का यूज़ किया था, तो मैं फिर से उसी लिप्स को रीयूज़ कर रही हूँ। और अब हम यहाँ पे कुछ आर्टिफिशियल रेड रोजेस को लगाएंगे। ये भी मैंने स्टेशनरी शॉप से ही परचेज़ किया है, बहुत ही रीजनेबल प्राइस में मिल गया था। थोड़ा और वैलेंटाइन लुक देने के लिए यहाँ पर मैं ये लव हार्ट को लगा रही हूँ और हमारा पिक लगाने के लिए यहाँ पर मैं वुडन क्लिप का यूज़ कर रही हूँ और ये क्लिप भी मैंने स्टेशनरी शॉप से ही परचेज़ किया है। आपको इस तरीके का क्लिप ऑनलाइन भी इजीली मिल जाएगा। तो ये रहा हमारा फर्स्ट DIY ready है। तो इस वैलेंटाइन आप भी इस तरीके का हैंडमेड गिफ्ट अपने स्पेशल के लिए ज़रूर बनाएं। इसे आप अपने वॉल पे भी लगा सकते हैं या फिर आप टेबल पे भी एज अ डेकोर के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड DIY में हम कैंडल होल्डर बनाएंगे और उसे बनाने के लिए मैं वाइन ग्लास का यूज़ कर रही हूँ। सबसे पहले इस ग्लास पे हम इस तरीके का प्रिल लगाएंगे। ये स्टेशनरी शॉप पे बहुत इजीली मिल भी जाता है और इसे लगाना बहुत आसान है। आप चाहें तो इसे पूरे ग्लास पे लगा सकते हैं, पर मैं यहाँ पे सिर्फ ऊपर वाले पार्ट और नीचे वाले पार्ट पर ही लगाऊंगी।
और अब हम इसके ऊपर ये रेड थ्रेड को लगा देंगे। और ये थ्रेड लगाना बहुत इजी है, बस आपको कहीं कहीं पे ग्लू गन लगा के थ्रेड को पेस्ट करते जाना है। तो मैंने थ्रेड को बस इतना ही लगाया है, आप चाहे तो पूरे वाइन ग्लास में थ्रेड लगा सकते हैं। थोड़ा और डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर मैं ये आर्टिफिशियल फ्लावर और वो हार्ट शेप लव को लगाऊंगी और उसे लगाने के लिए भी मैं ग्लूगन का ही यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास ग्लूगन ना हो तो आप फेविकॉल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा सेकेंड DIY भी रेडी है। तो इस वैलेंटाइन अगर आप बाहर नहीं जा रहे हैं और अपने घर पे ही डिनर डेट का प्लान कर रहे हैं तो इस तरीके का कैंडल होल्डर आप ज़रूर ट्राई करें, आपके बिलव्ड वंस को ज़रूर पसंद आएगा। थर्ड DIY के लिए मैं इस तरीके का एक वास का यूज़ कर रही हूँ। आप इसके जगह पे किसी बोतल का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके अंदर मैं ये सी शेल डालूंगी। ये मैंने काफ़ी टाइम पहले अमेज़ोन से परचेज़ किया था, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और अब इसके अंदर मैं अपनी वेडिंग पिक डालूंगी। और उसके बाद हम यहाँ ऊपर वाले पार्ट पे ये लव का स्टिकर पेस्ट करेंगे। और साथ साथ थोड़ा और डेकोरेशन करने के लिए ये गोल्डन कलर का फ्रिल। और इस वास के अंदर मैं फ्लावर्स नहीं रखूंगी, इसके जगह पर मैं ये 3 बैम्बू स्टिक ले रही हूँ। और इस स्टिक पे मैं इस तरीके का जो थर्मोकॉल का जो हार्ट शेप में आता है वो ली थी और उसे मैं रेड एक्रेलिक कलर से पेंट कर रही हूँ और उसे हम इस बैम्बू स्टिक पे पेस्ट कर देंगे ग्लूगन की हेल्प से। तो मैंने थोड़े और स्टिक्स में आर्टिफिशियल डेकोर आइटम्स ऐड कर दिया था। तो ये रहा हमारा थर्ड DIY भी रेडी है। इस तरीके का DIY आप इस वैलेंटाइन ज़रूर ट्राई करें दोस्तों। ये बहुत ही प्यारा लग रहा था दिखने में और बहुत ही अच्छा लगता है जब हम किसी अपने के लिए खुद से कुछ बना कर दें तो और भी स्पेशल फील होता है उन्हें।
4 DIY बनाने के लिए मैं इस तरीके का वुडन फ्रेम का यूज़ कर रही हूँ और ये फ्रेम जहाँ पे फ़ोटो वगैरह बनता है मैं वहाँ से लेकर आई थी। इसके पीछे मैं जूट थ्रेड लगा दूँगी और जूट थ्रेड को मैंने इस तरीके से फ्रेम में जिग-जैग करके फंसा दिया था। और साथ साथ इसके पीछे हम ये स्ट्रिंग लाइट लगा देंगे। ये बैटरी ऑपरेटेड लाइट है जो कि बहुत इजी रहेगा, कहीं पे भी आप इसे हैंग कर सकते हो। और इसे भी मैंने वैसे ही लगाया है जैसे मैंने थ्रेड को लगाया था। और इस थ्रेड पे हम इस पिक्स को हैंग करेंगे। और इन सारे पिक्स पे जो पिक्स जिस मोमेंट से रिलेटेड है उनके बारे में मैंने यहाँ पे लिख दिया था। और हम इस पिक्स को ये वुडन क्लिप से हैंग करेंगे और साथ साथ ये वाइट कलर के थर्मोकॉल को भी इस क्लिप पे पेस्ट करेंगे। पर पेस्ट करने से पहले मैं उसे रेड एक्रेलिक कलर से पेंट करूंगी। और पेंट करने के बाद में हम इसे फेविकॉल से इसे पेस्ट कर देंगे। और मैंने इतने सारे क्लिप्स को रेडी किया था। इस तरीके का क्लिप आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, लेकिन ऑनलाइन आपको बहुत ही कॉस्टली मिलेगा, तो इससे अच्छा है कि हम खुद से बना लें। और अब वन बाय वन हम सारे फ़ोटोज़ को क्लिप के हेल्प से थ्रेड पे हैंग कर देंगे। तो ये रहा हमारा फोर्थ DIY भी रेडी है। अगर आपके पास में फ़ोटो फ्रेम ना हो तो इसके जगह पे आप कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं।
तो आपको कौन सा DIY सबसे ज़्यादा पसंद आया आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ साथ आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा Instagram ID screen and description में दिया हुआ है। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Till then bye bye.